हेलो गाइस, वेलकॉम टो अव्यानियस अकेडमी, I am वेदविर and we are preparing for UGC Net Commerce and Management तो गाइस, जैसा कि हम सब जानते ही है, हमारा एक जो एक्जाम है, वो हो गया है, हमारी आंसर की भी आ गई है आंसर की से आपको पता चल गया होगा, कि भी आपका एक्जाम का जो लेवल है, वो क्या रहा है, आपका जो लेवल है, वो क्या रहा है उसकी हम पहले से ही अपनी preparation कैसे करें अब student को ये समझ नहीं आ रहा है कि हम अपनी study को कैसे start करें कहां से start करें क्या time management रहेगा हमारा किस किस तरीके से हमें अपनी study को complete करना है एक mind make up हमें बना के चलना है तो यही चीज हमारी missing रह जाती है हमारे exam को crack करने के लिए तो आज मै आपके लिए कुछ ऐसे tips लेकर आया हूं जिनको study करने के बाद या जिस वे में आप study करने के बाद definitely you will get success in the exam तो क्या क्या चीजे हैं चलिए आज क्लास में हम लोग discuss करते हैं तबते पहले चीज आपको क्या करने है एक systematic study करने है for paper 1 and paper 2 बहुत से students की ये गलतियां रहती है क paper 2 को पहले कर लेते हैं उसके बाद दूसरे paper को उठाते हैं बहुत से students पहले paper 1 को complete कर लेते हैं उनका ये मानना रहता है कि पहले paper 1 complete कर लो फिर paper 2 हम उठाएंगे या बहुत से students सोचते हैं कि paper 2 तो हम करी लेंगे paper 1 को पहले कर लेते है paper 2 को बाद में करेंगे तो कई बहुत लोगों के मन में confusion रहता है तो ऐसा आपको विल्कुल भी नहीं करना है आपको दोनों जो पेपर हैं उनको simultaneously study करना है पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए टाइम अलोट किजिए आप जैसे मालों for जल्दी हो जाएगा तो आप उसका टाइम जो कम कर दीजिए और उसमें आप पेपर टू का टाइम बढ़ा दीजिए जैसे मालों आप फ्री आर्ट कर रहे हो तो फ्री आर्स की जो study है वह आप पेपर वन और पेपर टू दोनों में simultaneously allocate करना है तो यह गलती आपको नहीं करनी है नेक्स एप्रोप्रियेट प्लैनिंग फॉर दा 90 डेज नॉर्मली हम यह मानके चलते हैं अक्टूबर हमारा डेफिनेटली है ही है तो उसके लिए आप क्या करोगे कि यहां से जैसे मालों आपने 75 डेज का study plan आपने बना लिया तो 75 डेज में हमारा क्या क्या सिलेबस है कैसे कैसे हम उसको study करना है उसके लिए आप appropriate plan बनाईए उस plan के accordingly आप अपना जो उस पर काम करना स्टाट कीजिए तो बिना planning के आप कोई भी काम नहीं करेंगे ठीक है तो appropriate planning आपके होने चाहिए कि वेदिन दा 75 डेज मुझे कैसे अपना जो सिलेबस है उसको complete करना है तो appropriate planning के साथ में आपको करना है ऐसा नहीं है कि आपने कोई भी unit उठाई और उसको बढ़ना स्टाट क आपको नहीं करनी है इसके साथ साथ आपको क्या करना है कम से कम कम से कम आपको 10-15 डेज जो वह आपको क्या करना है before the exam आपको देने है किस चीज के लिए रिविजन के लिए रिविजन में आपके important formula graph pictorial यह चीज आपके इसमें काम आएंगी इसके साथ मतब आपके जो mcq है mcq की वीडियो और जो आपके यह चीज आप करेंगे इसके साथ आपके जो मॉक टेस्ट है before the exam यह चीज आपको देनी ही देनी है तो यह आपके तब तक चलते रहेंगे जब तक आपका एक्जाम नहीं हो जाता है तब तक in between आपको कम से कम कम से कम आपको five full length paper जो आपको डिसकस करने है ठीक है जितने भी previous year के paper है वो तो आप करोगे करोगे इसके साथ साथ में आपको five full length paper जो आपको clear करने है उनको solve करना है ताकि आपको अपना level जो understanding बता चले कि हमारा जो level है वो क्या है और किस तरीके का हमारा exam आ रहा है और exam based आपके full length paper जो आपको solve करने है देखो जब तक आप यह सारे पर जो अपना complete कर लेना है जितना हो गया वो ठीक है जितना नहीं हुआ उसका फोड़ देजिए दस दिन पहले आप कोई भी चीज आप अपनी नहीं उठाएंगे तो उसमें आप क्या करेंगे सिर्फ आप अपना revision करेंगे mock test mcq series यह सारी series करेंगे ताकि उसमें जो जो concept आपके उड़ गए थे वह concept आपके यहां पर revise हो सके और बहुत सारी चीज़े आपको नहीं नहीं यहां से पता चलेंगे उसको किस तरीके से करना है कैसे आपको solve करना है यह चीज़े आपको यहां से पता चलेंगी और इसके साथ-साथ मतलब आपकी जो full length mock test paper जो हैं वह हम लिए most important मतलब रांबान आप समझ लो इसको कि यह जो चीज़े हैं वह हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी हैं तो अगर आपने यह पांच चीज़ें कर लिए तो definitely you will get success इंदा दिसमबर 2022 exam तो thank you guys for watching this video हम जल्द ही आपको next topic में मिलेंगे आपके नए doubts को clear करने के लि से रिलेटिड हमारी जो commerce management से रिलेटिड हमारा courses upload हो चुके हैं तो उन courses की वीडियो को आप जरूर देखें उनको like करें share करें और comment करना ना भूलें तो thank you guys मिलते हैं जल्दी next video में